मेरा नाम Dr. Lalit Kumar है। मैं सीनियर कंसल्टेंट आई सर्जन हूँ और पिछले 38 वर्षों से गाज़ियाबाद में प्रैक्टिस कर रहा हूँ और अपनी निरंतर सेवाएँ गाज़ियाबाद शहर और उसके आसपास के इलाकों में दे रहा हूँ। मैं आज सफ़ेद मोतियाबिंद के बारे में बताना चाहता हूँ। ईश्वर ने हम सबको हमारी आँखों के अंदर एक लेंस दे रखा है, जो कि क्लियर लेंस होता है और वो बाहर जो हमारे जिन वस्तुओं को हम देखते हैं उसका प्रतिबिंब हमारी आँख के पर्दे पे बनाता है, रेटिना पे बनाता है और वहाँ से वो प्रतिबिंब हमारी मस्तिष्क के अंदर जाकर के नर्व्स के द्वारा वहाँ पर सिग्नलिंग उसकी होती है और हमको ज्ञान होता है कि हम उस वस्तु को देख पा रहे हैं। जब ये लेंस ओपेक, नॉर्मली ये पारदर्शी होता है, लेकिन जब ये लेंस ओपेक हो जाता है, यानी कि उसमें धुंधलापन आ जाता है, तो इस अवस्था को हम बोलते हैं मोतियाबिंद या सफ़ेद मोतियाबिंद बोलते हैं। सफ़ेद मोतियाबिंद के जो कारण होते हैं, मुख्य रूप से एक तो एजिंग होती है, ज्यों-ज्यों इंसान की उम्र बढ़ती है उसी प्रकार से वो लेंस धुंधला होना शुरू हो जाता है। नॉर्मली ये समस्या 60 वर्ष की आयु के बाद आनी शुरू हो जाती है। दूसरा कारण मधुमेह, डायबिटीज़ का होना, तीसरा हाइपरटेंशन, चौथा यदि हमारी आँखें ज़्यादा समय तक सनलाइट में एक्सपोज रहती हैं तो वो भी एक कारण बनता है। इसके अलावा जो लोग अल्कोहलिज्म या ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं या जो लोग स्टीरॉयड्स को यूज़ करते हैं बिना किसी सलाह के, उसके कारण भी ये मोतियाबिंद हो जाता है। कई बार इंडस्ट्रीज़ के अंदर जब चोट लगती है वर्कर्स को तो उससे भी ये मोतियाबिंद बन जाता है। मुख्य रूप से ये कारण है। इसका इलाज जो होता है वो ऑपरेशन द्वारा होता है। यह एक गलत धारणा है कि मोतियाबिंद जो है एक आंख से दूसरी आंख में फैलता है, ऐसा कभी नहीं होता है। ना ही ये मोतियाबिंद किसी दवाई से कटता है, ना ही ये मोतियाबिंद किसी चश्मे से विजन में सुधार पैदा करता है। इसका मुख्य इलाज हमारे पास आज की तारीख में सबसे बढ़िया माइक्रो इंसीजन कैटरेक्ट सर्जरी है, जिसमें हम बहुत ही अच्छे तरीके से मोतियाबिंद को निकाल करके उसकी जगह हम लेंस का प्रत्यारोपण करते हैं। और आजकल तो जो टेक्निक हमारे पास आ गई हैं उसमें बिना इंजेक्शन, बिना टाका, बिना पट्टी, बिना भर्ती के हम मरीज़ का ऑपरेशन कर सकते हैं। लेकिन ऑपरेशन से पहले कुछ जांचें होती हैं जो कि हमारे को करानी पड़ती है। मुख्य रूप से देखना पड़ता है कि मरीज़ को मधुमेह तो नहीं है, उसके पेशाब में कोई इन्फेक्शन तो नहीं है, उसका ब्लड प्रेशर चेक करना पड़ता है और यदि कुछ और अन्य रोग होते हैं तो उसके हिसाब से हमारे को उसकी जांच भी करानी पड़ती है। इसके अलावा जो इसके लक्षण होते हैं, एक तो आंखों में धुंधलापन आ जाना नंबर एक, दूसरा कलर विजन में डिस्टर्बेंस होना, यानी कि गुणवत्ता जो कलर की होती है वो भी मरीज़ को देखने में बहुत दिक्कत आती है। तीसरा, रात को देखने में बहुत दिक्कत आती है। चौथा, कई बार मरीज़ को एक की जगह दो दो वस्तुएं, तीन तीन वस्तुएं दिखती हैं। इसके अलावा कई बार मरीज़ को जो है चश्मा भी बार बार बदलना पड़ता है ताकि उसकी रोशनी अच्छी हो सके, लेकिन वो रोशनी में सुधार नहीं हो पाता है। इसलिए इस प्रकार की धारणा रखना कि मोतियाबिंद दवाई से ठीक हो जाएगा वो बिल्कुल असंभव है। इसके लिए मैं यही सलाह दूंगा कि हमेशा अपनी आंखों को निरंतर चेकअप कराते रहें। विशेष रूप से वो लोग जिनकी आयु जो है साठ साल से ऊपर की है, हर साल छः महीने में चेक कराते रहें, अपनी शुगर चेक करते रहें, अपना ब्लड प्रेशर चेक कराते रहें और हर तरह से स्वस्थ रहें। इसके अलावा उनको अच्छा आहार लेना चाहिए। इस चीज़ से प्रिवेंशन के लिए अच्छा आहार लेना चाहिए। खूब अच्छा जो है मतलब हरी सब्जियां हो गई, इस प्रकार की चीज़ें होगी, पीले फल हो गए, कहते हैं ना शाक सब्जियां व पीले फल बनाएं, दृष्टि सुंदर उज्जवल। क्योंकि ईश्वर ने हमारे को जो नेत्र दिया है ये एक ऐसा ईश्वरीय उपहार है कि जिसको कभी भी दोबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता। Eyes are the choicest gift of the nature. Try to prevent them being lost, so do take a very good care for the eyes. मैं इतना ही इसके बारे में कहना चाहूँगा। धन्यवाद।